Aaj ka din तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा? जुमा 6 जनवरी 2023। बुर्ज हमल। आज की तफरी में खेलों की सरगर्मियां और आउटडोर इवेंट्स शामिल होने चाहिए। आप पैसे की अहमियत को बखूबी जानते हैं, यही वजह है कि आज आप जो पैसा बचाते हैं वो मुस्तकबिल में कारामद साबित होंगे और किसी बड़ी मुश्किल से निकल जाएंगे। आपकी परवाह करने वाले के साथ बातचीत की कमी आपको अफसुर्दा कर देगी। आज आप अपनी जिंदगी में सच्चे प्यार की कमी महसूस करेंगे। परेशान ना हो कि वक्त के साथ हर चीज बदल जाती है, इसी तरह आपकी रोमानवी जिंदगी भी बदल जाएगी। आज आप यकीनी तौर पर ऐसे लोगों से मिलेंगे जो आपके करियर में आपकी मदद करेंगे। अपनी मसरूफ जिंदगी के दरमियान आप अपने बच्चों के साथ गुजारने के लिए वक्त निकालेंगे। उनके साथ वक्त गुजारने से आपको उन चीज़ों का एहसास हो जाएगा जिनकी आपको कमी महसूस हो रही है। आपको अपने शरीक हयात की तरफ से तवज्जो की कमी महसूस हो सकती है, लेकिन दिन के इख्तिताम पर आपको एहसास होगा कि वो सिर्फ आपके लिए इंतजामात करने में मसरूफ था। बुर्ज सौर, अपनी ज़हनी सेहत को बरकरार रखें जो रूहानी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। दिमाग ज़िंदगी का गेटवे है, क्योंकि हर चीज़ चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो दिमाग के ज़रिए आती है। ये ज़िंदगी के मसाइल को हल करने में मदद करता है और मतलूबा रोशनी से नवाजता है। आज पैसे की आमद आपको बहुत सी माली परेशानियों से निजात दिला सकती है। आबाओ अजदाद की विरासत की खबर पूरे ख़ानदान को खुश कर देती। मुनसिफाना और फयाज मोहब्बत का बदला मिलने का इम्कान है। लाइनों के दरमियान पड़े बगैर किसी भी कारोबारी स्लैश कानूनी दस्तावेज पर दस्तखत न करें। दिन को बेहतर बनाने के लिए आपको अपने मसरूफ तर्ज जिंदगी से अपने लिए वक्त निकालना भी सीखना होगा। आप और आपके शरीक हयात को आज कोई अच्छी खबर मिल सकती है। बुर्ज जौजा, तंदुरुस्ती और वजन में कमी के प्रोग्राम आपको बेहतर शक्ल में हासिल करने में मदद करेंगे। जिन्होंने किसी रिश्तेदार से रकम उधार ली थी उन्हें आज किसी भी हालत में वापस करना पड़ सकता है। आपका इल्म और अच्छा मज़ा आपके आसपास के लोगों को मुतासिर करेगा। कुछ लोगों के लिए खूबसूरत तहाइफ और फूलों से भरी रोमानवी शाम। ऐसा लगता है कि आज आप अपनी जिंदगी में पर्दे के पीछे इससे कहीं ज्यादा काम कर रहे हैं जितना आपको अंदाजा हो सकता है। अगले चंद दिनों में आपके साथ अच्छे मवाक़े होंगे। जिंदगी से लुत्फ अंदोज होने के लिए आपको अपने दोस्तों को भी देखने के लिए वक्त निकालना चाहिए। अगर आप खुद मुआशरे से अलग थलग और मुनक़ते रहते हैं तो कोई भी आपको बचाने के लिए नहीं आएगा। आपको सोशल मीडिया पर शादीशुदा जिंदगी पर लतीफ़े आते रहते हैं, लेकिन आज जब आपकी शादीशुदा जिंदगी के बारे में चौंका देने वाले खूबसूरत हकायक आपके सामने आएंगे तो आप वाकई जज्बाती हो जाएंगे।
बुर्ज सरतान, दूसरों के खिलाफ बदनीति का सहारा लेने से जहनी तनाव पैदा होगा। आपको इस किस्म के ख्यालात से बचना चाहिए क्योंकि ये ज़िंदगी को बर्बाद करने वाले हैं और आपकी कारकर्दगी को ख़त्म कर देते हैं। आज एक कर्ज दहिंदा आपसे मिल सकता है और आपसे कर्ज की अदायगी के लिए कह सकता है। अगरचे आप रकम वापस कर देंगे, लेकिन ये ज़िंदगी में मज़ीद माली मुश्किलात पैदा कर सकता है। इसलिए आपको मशवरा दिया जाता है कि कर्ज लेने से गुरेज करें। अगर आप समाजी तकरीबात और तकरीबात में शिरकत करते हैं तो आप अपने दोस्तों और जानने वालों की बुनियाद को वसअत देंगे। एक बार जब आप अपनी ज़िंदगी की मोहब्बत से मिल जाते हैं तो किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती है। आज आपको इस हकीकत का अंदाज़ा हो जाएगा। आज कोई आपके साथ काम पर कुछ अच्छा सलूक कर सकता है। दूसरों की तरफ से दी गई नसीहत को सुनें अगर आप वाकई आज फ़ायदा उठाना चाहते हैं। आपका शरीक हयात आज आपको कोई ख़ास चीज़ खरीद सकता है। बुर्ज असद, ख़ास तौर पर पार्टी में अपनी जज्बाती और ज़िद्दी तबीयत पर काबू पाने की कोशिश करें क्योंकि इससे पार्टी में मूड ख़राब हो सकता है। आज आप अपने कारोबार को मजबूत बनाने के लिए कुछ अहम फैसले ले सकते हैं, जिसके लिए आपका कोई करीबी शख्स माली मदद कर सकता है। आज आपको घर के हसास मसाइल को हल करने के लिए अपनी ज़हानत और असर और रसूख को बरोए कार लाने की ज़रूरत है। आपको हकीकतों का सामना करते हुए महबूब को भूलना पड़ेगा। तनख्वाह में इजाफा आपके हौसले बुलंद कर सकता है। अब वक्त है कि आप अपनी तमाम मायूसियों और शिकायत को दूर करें। हर एक के साथ शाइस्ता और दिलकश बने जो भी आपके रास्ते में खड़ा है। सिर्फ चंद मुंतखब अफराद ही आपके जादुई करिश्मों के पीछे का राज जान सकेंगे। मुस्तकिल बुनियादों पर अपने बेहतर निस्फ को हैरान करें। बसूरत दीगर वो गैर अहम महसूस करना शुरू कर सकता है। बुर्ज सुम्बुला, मोतियाबंद के मरीजों को आलूदा माहौल में जाने से गुरेज करना चाहिए क्योंकि तंबाकू नोशी आपकी आंखों को मजीद नुकसान पहुंचा सकती। अगर मुमकिन हो तो सूरज की रोशनी में ज्यादा नुमाइश से गुरेज करें। पैसे की कमी आज खानदान में इख्तिलाफ की वजह बन सकती है। ऐसी हालत में घर के दीगर अफराद से बात करने से पहले अच्छी तरह सोचें और उनसे मशवरा लें। खानदान के अफराद की ज़रूरियात को तरजीह दें। उनकी खुशी और गम बांटने के लिए अपने आप को शामिल करें ताकि उन्हें एहसास हो कि आप उनकी परवाह करते हैं। आज आप अपने महबूब से अपने जज्बात का इजहार नहीं कर पाएंगे। तफरी और तफरी के लिए दिन अच्छा है, लेकिन अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको अपने कारोबारी मामलात को गौर से देखने की ज़रूरत है। आप अनजाने में कोई ऐसी बात कह सकते हैं जिससे आपके घर वालों के जज्बात मजरूह हों। इस पर नदामत आप अपना सारा वक्त उसकी तलाफी में सिर्फ करेंगे। कोई अजनबी आपके और आपके साथी के दरमियान झगड़े का सबब बन सकता है।
बुर्ज मीज़ान, किसी पुराने दोस्त के साथ दोबारा मिलाप आपकी रूह को रोशन करेगा। गैर मंसूबा बंद जराए से हासिल होने वाली रकम आपके दिन को रोशन करती है। एक बूढ़े रिश्तेदार की तरफ से बरकत जो ज़ाती मसाइल को हल करने में आपकी कोशिशें करता है। अपने आशिक से इंतकाम लेने से कोई नतीजा नहीं निकलेगा, बल्कि आपको ठंडा रहकर अपने आशिक को अपने हकीकी एहसासात बयान करना चाहिए। इस निशान के तहत छोटे कारोबारों का इंतज़ाम करने वाले मकामी अफराद आज नुकसान उठा सकते हैं। ताहम अगर आप मेहनत कर रहे हैं और सही समत में कोशिशें कर रहे हैं तो आपको परेशान नहीं होना चाहिए। इस तरह आपको यकीनन अच्छे नताइज मिलेंगे। आज आप अपने घर वालों के साथ बैठकर जिंदगी के कई अहम मसाइल पर बात कर सकते हैं। आपके अल्फाज आपके ख़ानदान के लिए परेशान कुन हो सकते हैं, लेकिन आप इसका हल निकाल सकेंगे। आपके शरीक हयात के मुतालबात आपको कुछ तनाव दे सकते हैं। बुर्ज अकरब, आज आप तवानाई से भरे होंगे, जो कुछ भी करेंगे आप उसे आम तौर पर लगने वाले आधे वक्त में कर पाएंगे। अपने इजाफी पैसे को एक महफूज जगह पर रखें जो आने वाले वक्त में आपको वापस करने का वादा करेगा। दोस्तों की सोहबत सुकून फराहम करेगी। वो कपड़े मत पहनो जो आपके आशिक को पसंद ना हो, क्योंकि इससे वो नाराज हो सकता है। आपका तख्लीकी काम आपके आसपास के लोगों को हैरान कर देगा और आपकी बेपनाह तारीफ हासिल करेगा। ऐसे लोगों के साथ मेल जोल की मुखालफत करें जो आपकी साख को नुकसान पहुंचाते हैं। आप और आपके साथी को आपकी शादीशुदा जिंदगी के लिए वाकई कुछ जगह की जरूरत है। बुर्ज कौस, सेहत अच्छी रहती है। कुछ लोगों के लिए सफर मसरूफ और दबाव का हामिल साबित होता है, लेकिन माली तौर पर फायदा मंद साबित होता है। जेर इल्तिवा घरेलू मुलाजमतों में आपका कुछ वक्त लगेगा। आज आप दिल को टूटने से रोकेंगे। काम और घर पर दबाव आपको कम मिजाज बना सकता है। आप अपना वक्त अपने दिल के करीब लोगों के साथ गुजारना चाहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं कर पाएंगे। आज आपकी शादीशुदा जिंदगी के लिए अच्छी रात की नींद के साथ एक अच्छा डिनर मुतवक्के है। बुर्ज जद्दी, अपनी शख्सियत को बेहतर बनाने के लिए संजीदा कोशिश करें। कोई पुराना दोस्त आज आपसे माली मदद मांग सकता है, ताहम आपकी मदद आपके माली हालात को कमजोर कर सकती है। आपका बच्चों जैसा और मासूमाना रवैया खानदानी मसाइल को हल करने में अहम किरदार अदा करेगा। कोशिश करें कि अपने महबूब से कोई सख्त बात न करें, वरना बाद में पछताना पड़ सकता है। Aaj ka din आला कारकर्दगी और हाई प्रोफाइल के लिए है। आप अपने मसरूफ शेड्यूल के दरमियान अपने अहम कामों को मुकम्मल करके अपने लिए ज़रूर वक्त निकालेंगे, ताहम आप इस वक्त को अपने मुताबिक इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। आज आपकी शादीशुदा जिंदगी में चीजें आपके काबू से बाहर हो सकती हैं।
बुर्ज दलो, आप खुश होंगे क्योंकि आपके आसपास के लोग ताउन करेंगे। आज आप एक मुस्बत चमक का इखराज करेंगे और अच्छी हालत के साथ अपने घर से बाहर निकलेंगे, लेकिन आपकी किसी कीमती चीज़ के चोरी होने की वजह से आपका मूड मुतासिर हो सकता है। बावर्ची खाने के लिए ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी शाम को आपको मसरूफ़ रखती है। कुछ लोगों के लिए शादी की घंटियां बजती हैं, जबकि दूसरों को रोमांस मिलेगा ताकि वो अपने जोश में रहें। आज आपके काम की जगह पर बहुत ज्यादा मोहब्बत गालिब रहेगी। आज आप अपना फारिग वक्त मजहबी कामों में गुजारने के बारे में सोच सकते हैं। इस दौरान गैर ज़रूरी तनाज़ात में ना पड़ें। हो सकता है कि आपके वालिदैन आपके शरीक हयात को आज वाकई एक शानदार चीज़ से नवाजें जो बिलाखिर आपकी इज़दिवाजी ज़िंदगी को बेहतर बनाएगी। बुर्ज हूत, आपकी बुलंद रूहों के बावजूद आपको किसी ऐसे शख्स की कमी महसूस होगी जो आज आपके साथ नहीं हो सका। आप अपने आप को एक दिलचस्प नई सूरत हाल में पा सकते हैं जो आपको माली फायदा भी देगा। आपकी मुज़हका खेज फितरत आपके इर्द गिर्द के माहौल को रोशन करेगी। आप एक ख्याल रखने वाले और समझने वाले दोस्त से मिलेंगे। काम और घर पर दबाव आपको कम मिजाज बना सकता है। आज आप अच्छे ख्यालात से भरे होंगे और आपकी सरगर्मियों का इंतखाब आपको आपकी तवक्कुआत से कहीं ज्यादा फायदा देगा। आप जानते हैं आपकी शरीक हयात वाकई आपका फरिश्ता है। हम पर यकीन नहीं है। आज उसका मुशाहिदा करें और तजर्बा करें। आज के दिन का मुबारक सदका सफ़ेद तिल का सदका है। सफ़ेद तिल हशरात को डाले और आज का मुबारक वजीफ़ा आकफ़ियू अगन्यू तीन सौ तेरह मरतबा पढ़ना मुबारक है।